नमस्कार everyone, welcome back to our channel Baat Pate ki। मैं हूं दीपा। मेथी सीड्स के तो बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं, ये हम सब जानते हैं, लेकिन मेथी sprouts की अगर बात करें तो उसके और भी ज़्यादा एडवांटेजेस होते हैं। तो आज हम जानेंगे कि मेथी sprouts को कैसे उगाना है, साथ-साथ उसके बेनिफिट्स जो है मेथी सीड्स के अलावा क्या-क्या होते हैं। तो मेथी sprouts बनाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि मेथी के जो दाने हैं हम ले लेंगे और उसे अच्छे से धो लेंगे। उन दानों को धोने के बाद जो है हम उसके अंदर पानी भर के 12 घंटे कम से कम भिगो के रखेंगे। हमें इतनी देर ज़रूर भिगोना है कि वो अच्छे से स्वेल अप हो जाए, अच्छे से सोख ले पानी को। तो 12 घंटे से जब ऊपर हो जाए तो हम जो है इस बाउल को जैसे हम देख रहे हैं ये मेथी दाने जो है अच्छे से स्वेल अप हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसके पानी को हम ड्रेन कर देंगे और इस पानी को हम इस्तेमाल भी कर सकते हैं, हम इसको कंज्यूम कर सकते हैं या फिर हम इसको स्किन पे या हेयर पे भी अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो मेथी के दाने हैं जो अब सोक हो चुके हैं, इसको हम स्प्राउटिंग के लिए रखेंगे। तो स्प्राउटिंग करना बहुत ही ईजी है। हम क्या करेंगे, एक छलनी लेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं इसके अंदर हमने ये जो सोक किए हुए मेथी सीड्स हैं हमने डाल दिए हैं और फिर हम इसको जो है एक ऐसी कंटेनर में रखेंगे ताकि ये अच्छे से कवर हो जाए और इसको हम एक लिड से कवर कर देंगे। लिड से कवर करने के बाद जो है हम इसको कम से कम 24 घंटे के लिए रख देंगे। इसके साथ साथ एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब हम इसको 24 घंटे के लिए रखेंगे तो हमें बीच में जो है एक से दो बार इसको अच्छे से ड्रेन कर देंगे, इसको वॉश कर देंगे। तो 24 घंटे के बाद आप देख सकते हैं कि मेथी के दाने जो हैं बहुत अच्छे से स्प्राउट हो गए हैं इस तरह से, और ये छल्ली में बहुत ही अच्छे से और सिंपल तरीके से उग जाते हैं। आप देख सकते हैं कि इसके नीचे भी जो है इसके sprouts अच्छे से उग गए हैं। तो sprouts की अगर हम रेगुलर कंजम्पशन करते हैं तो ये हमारी ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। हमारी स्किन ग्लो करती है, हमारे हेयर्स जो है वो स्मूथ और शाइनी हो जाते हैं। साथ साथ ये शुगर को कंट्रोल करने में बहुत हेल्प करती है। ये इवन माना गया है कि डायबिटीज़, क्रॉनिक डायबिटीज़ को भी क्योर करने में हेल्प करती है। स्प्राउटेड मेथी में न्यूट्रिशनल वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई होती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट बहुत ज़्यादा होते हैं जो हमारी बॉडी में फ्री रेडिकल्स जो जनरेट होते रहते हैं उनको ख़त्म करती रहती है, जिससे ओवरऑल हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। मेथी के sprouts जो है हमारे पेनक्रियाज में बीटा सेल्स की जनरेशन में हेल्प करते हैं और ये जो है अब स्प्राउटेड फॉर्म में होते हैं तो इसको हम बहुत ही ईजिली डाइजेस्ट भी कर पाते हैं। इसके साथ साथ मेथी के जो sprouts होते हैं हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने में बहुत अच्छी हेल्प करती है, क्योंकि इसमें बहुत सारे फोटोकेमिकल्स होते हैं जैसे कि फ्लेवेनॉइड्स, टैनिन्स, एल्कलॉइड्स, फ्लेवेनॉइड्स, जो हमारी ओवरऑल इम्यूनिटी को इम्प्रूव करती है। मेथी सीड्स में या मेथी के sprouts में एक कंपाउंड होता है जिसको बोलते हैं गैलेक्टोमैनन, जो कि गैलेक्टोज और मैनोज की चेन फॉर्मेशन से बनता है और ये जो है हमारी बॉडी में शुगर की स्पाइक को इंक्रीज़ नहीं होने देता। तो ये शुगर को तो कंट्रोल करता ही है, डायबिटीज़ में हेल्प करता ही है, साथ साथ जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए बहुत बेनिफिशियल होता है, क्योंकि इसको लेने से जो है फूड की क्रेविंग नहीं होती। अब बात करते हैं कि sprouts को कितनी अमाउंट में लेना है। sprouts को जो है हम एक हैंडफुल अमाउंट डेली कंज्यूम कर सकते हैं। और दूसरी बात कि इसको किस तरह से लेना है।
तो जब भी हमारी मील होती है या लंच हो गया या डिनर हो गया तो उसके बाद जो है हम उतना अमाउंट sprouts का कंज्यूम कर सकते हैं अपनी मील फिनिश करने के बाद, ताकि जो कोलेस्ट्रॉल, जिनको कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा है उनका कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहे, या फिर जिनका शुगर लेवल ज़्यादा रहता है उनका भी कंट्रोल में रहे, या फिर आप जो इसको एम्प्टी स्टमक भी कंज्यूम कर सकते हैं। मेथी sprouts का बहुत ही अच्छा फ्लेवर होता है, बहुत ही क्रिस्प होते हैं, तो इसको हम तरह तरह से जो है कंज्यूम कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा तरीका ये है कि हम इसको सैलड में डाल के ले सकते हैं, जैसे कि कुकम्बर, टोमेटो, इसके अंदर जो है हम दो चम्मच मेथी sprouts ऐड करके इसको कंज्यूम कर सकते हैं। इसका फ्लेवर एनहांस करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा काली मिर्च और नमक डाल के भी इसको कंज्यूम कर सकते हैं। कई बार जो है कई लोगों को मेथी स्प्राउट जो है कड़वे लगते हैं, तो उस केस में जो है इसको एप्पल के साथ कंबाइन करके लें तो ये जो है इसके बिटरनेस को जो है न्यूट्रलाइज कर देता है। कई लोगों को मेथी ज़्यादा कड़वी लगती है तो उस केस में क्या कर सकते हैं कि जब मेथी स्प्राउट हो रही होती है और जब मेथी स्प्राउट होने के बाद इसकी लीव्स निकल रही होती है, जब दो से तीन पत्तियां जब इसकी उग जाती है तो उस समय पर मेथी के जो sprouts होते हैं वो मीठे बन जाते हैं, तो उस समय पे वो लोग कंज्यूम कर सकते हैं जिनको मेथी कड़वी लगती है, थोड़ा सा बिटरनेस का फ्लेवर आता है। मेथी जो है जिन लोगों को कोल्ड कफ की ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है उनके लिए तो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, तो ये वात और कफ दोषा में बहुत ज़्यादा अच्छा असर करती है। लेकिन जिन लोगों को एसिड की ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, पित्त की ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, एक्सेसिव जिनको एसिड बनता है, वो लोग जो है मेथी को अवॉइड करें। I hope कि आपको मेथी और मेथी से sprouts बनाने का तरीका पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर कर दें और इसे शेयर ज़रूर करें ताकि सभी को मेथी sprouts के बेनिफिट्स के बारे में पता लग सके। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले जितने भी वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए stay blessed, be happy, take care, नमस्कारम, बाय बाय।